हमें हिंदू धर्म पे इसलिए गया था क्योंकि हिंदू धर्म कहता है कि पृथ्वी को शेष नाग ने अपने फन पे रखा हुआ है, ठीक है। हिंदू धर्म कहता है कि नाग जो है वो भगवान शिव अपने गले में पहनते हैं उसको, है ना। हिंदू धर्म एक तरफ सांपों की इतनी इज्जत करता है, मतलब आप हमारे धर्म में सांपों को कितना ऊंचा रखा गया है कि कहा जाता है कि जो भगवान विष्णु के राम अवतार के जो भाई थे वो शेषनाग के अवतार थे, समझ रहे हैं आप। लेकिन उसी संस्कृति के लोग सांपों की हत्या करने में उनको एक सेकंड भी नहीं लगता। इसके पीछे क्या कारण होगा?
ऐसा है कि जब हम पूजा पद्धति केवल आरती गाने और दीपक जलाने तक सिमट के रह गई हो और हम जो है, जो हमारी जो वैज्ञानिकता है उसको हम खो ही देंगे फिर। अब जैसे ये कहते हैं कि पृथ्वी जो है नाग के फन पे है, शेष नाग कह लो, नाग कह लो, तो वो इसी संदर्भ में कही गई है कि सांप अगर ना हो, ये नाग ना हो, ना नाग सांप एक ही बात है, ये ना हो तो पृथ्वी का संतुलन बिगड़ जाएगा।
जी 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 जी।
पहले हम जब छोटे छोटे थे तो ये कहते थे, जब भूकंप आता था कि शेष नाग जो है अपना फन बदल रहे हैं,
फन शेष नाग का डोलेगा।
हाँ, तो वो फन बदल रहे हैं मतलब ये है कि कहीं ना कहीं जो बैलेंस बिगड़ रहा है, बैलेंस बिगड़ रहा है कहीं ना कहीं। तो अगर बैलेंस तो बिगड़ ही रहा है, जगह जगह दुनिया भर के कंस्ट्रक्शन हो रहे हैं, एक ही जगह भरे जा रहे हैं भाई, पच्चीस पच्चीस मंजिल तीस तीस मंजिल तक जो है लोग एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, बहुत सारी डिसबैलेंस तो हो ही रहा है। तो वही फन बदलते हैं फिर, क्योंकि सांपों से तो ताल्लुकात रहा नहीं, बिल्कुल मतलब रहा नहीं।
मुझे रामधारी सिंह दिनकर का रश्मिरथी याद आ गया कि फन शेष नाग का डोलेगा, विकराल काल मुख खोलेगा, दुर्योधन युद्ध युद्ध ऐसा होगा फिर कभी नहीं वैसा होगा। अगर आपने पढ़ी हो रश्मिरथी तो। एक बात बताइए कि सांपों से जो, जैसे मैं अपने बारे में बताता हूँ, कई लोग कहते हैं सर्प दोष है तुम्हें, सुना होगा आपने भी कि सर्प दोष है और ये पहनो तो तुम्हारा सर्प दोष खत्म हो जाएगा। एक एक सेक्टर तिरपन में एक घर था, ठीक है, तो मैंने पूरा घर किराया, अकेले रहता था मैं, पर एक बड़ी कंपनी में बहुत अच्छा काम करता था मैं उस समय, तो आराम से अफोर्ड कर सकता जो भी किराया था उनका। तो मैं बड़ा सा एक घर था और साढ़े चार सौ स्क्वायर यार्ड की जगह थी, उसमें उसका अपना घर बनाया हुआ था और बाकी खाली पड़ा हुआ था। उस घर के अंदर मुझे लगातार सांपों के सपने आते थे, लगातार, मतलब अच्छा, एक तो लगातार सांपों के सपने आना, दूसरा आंखें बंद भी करो गलती से ना तब भी सांप दिखते थे। ऐसा क्यों हुआ होगा? मैं आज तक नहीं इस सवाल का जवाब समझ पाया।
सांप थे उसमें, आपने कभी देखे?
नहीं, कभी नहीं देखा मैंने उसमें सांप। पर उसमें ये मुझे पता है कि वो मिट्टी थी उसमें दबा के, साढ़े चार सौ स्क्वायर यार्ड का घर था, बना हुआ जो एरिया था वो मुश्किल से पचास स्क्वायर यार्ड रहा होगा जिसमें मैं रहता था, बाकी पूरा खाली था। उसको मैं साफ करवा के बैडमिंटन खेलते थे हम लोग। लेकिन क्यों सपने में सांप क्यों आएगा, आंखें बंद करते ही सांप क्यों आएगा, वो समझ नहीं पाया मैं आज तक।
देखिए, ऊर्जाएं हैं, नेगेटिव भी है पॉजिटिव भी है, बहुत सारी चीज़ें।
तो कहीं ना कहीं कोई एक ऐसी जगह होती है कि जहाँ किसी विशेष प्रकार की ऊर्जाएं इकट्ठी हो जाती हैं, तो कहीं ना कहीं मनुष्य जब हल्का होता है, मतलब थोड़ा उनसे नीचे होता है, तो कहीं ना कहीं प्रभावित कर देती है। अब हम रोज़ सांप पकड़ रहे हैं, अगर हमें रात में सपने में सांप आ भी जाएगा तो हम उसे पकड़ लेते हैं, और गलती से कोबरा रात में काट लेता है तो फिर मेडिकल जाते हैं।
<laughs>
तो कहीं ना कहीं वो पूरी तैयारी करते हैं कि डॉक्टर साहब को फ़ोन लगाओ, डॉक्टर साहब बैठे हैं। फिर वही रात में प्रक्रिया होती है, पूरी रात वही प्रक्रिया होती है।
<laughs> हाँ, हाँ, हाँ।
फिर याद आता है अरे यार रात ही गलती हो गई सांप पकड़ने में, और ये गलती फिर हम सोचते हैं भाई ऐसी गलती कोई लड़का ना करे, कोई और ना करे, तो वो गलतियाँ स्वप्न में आ जाती हैं, तो हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता उन सांपों से, दिन में आओ रात में आओ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता सांपों से।
हाँ। हाँ, हाँ।
तो कहीं ना कहीं जब हम सांपों के बारे में इतना नहीं जानते हैं, अभी आप ही हैं, जैसे सांपों से अगर 10-20 दिन आपका जो है मिलना जुलना हो जाए तो सांप आपके सपने में आएगा तो बड़ा आनंद आएगा, यार सांप देखा आप एक, अरे ये तो ये इस प्रजाति का सांप है, तो ये सब चीज़ें खत्म हो जाएंगी, तभी खत्म हो जाएंगी। तो ये थोड़ा सा जो हम कहानियाँ सुन सुन के बड़े हुए हैं, वो दिमाग में ऐसा नहीं है कि कि ये एक दिन की है, पीढ़ी दर पीढ़ी, पीढ़ी दर पीढ़ी वही कहानियाँ, क्योंकि पहले ये मीडिया वगैरह ये सब चीज़ें तो नहीं थी, तो वो हम नानी दादी के कहानी सुन के उन उनने भी कहीं से कहानी सुनी है, वो हमारी डीएनए में घुसी हुई है सांप के प्रति। और रही सही कसर ये जो फिल्मों ने कर दी।